hello friends, कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल Yashoda kitchen में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं आपके लिए Cerelac की रेसिपी। तो अगर आपके घर में सिक्स मंथ से बारह मंथ तक के बच्चे हैं तो आप उनको घर में ही Cerelac बना के खिलाइए। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग जो हैं बाहर से Cerelac ला के बच्चों को खिलाते हैं। हमें नहीं पता होता उसमें क्या चीज़ है, क्या नहीं है, क्या सच में जो दिखा रखा है वही सब चीज़ें हैं, हमें नहीं पता होता। और उसमें जो है चीनी की मात्रा भी होती है जो हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा नुकसान देती है और हम फिर भी खिलाते हैं बच्चों को। तो हमें जो है बाहर से ना ला के घर में ही Cerelac बनाना चाहिए। हमें कम से कम ये तो मालूम होगा कि हमारा बच्चा जो खा रहा है वो अच्छी चीज़ खा रहा है और हमें पता है कि हमने उसमें क्या-क्या चीज़ डाली है और वो नुकसान भी नहीं करता बच्चे को। तो फ्रेंड्स, तो चलिए हम आपको बताएंगे आज Cerelac घर में कैसे बनाते हैं। बहुत ही ईजी तरीका है Cerelac बनाने का। बस हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है और बहुत ही ध्यान से बनाना है, क्योंकि बच्चे की चीज़ें। तो आप video को पूरा देखिए और ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे ली है हमने चने की दाल और यहाँ पे लिए हैं हमने सात से आठ बादाम ले लिए हैं। आप काजू भी ले सकते हैं इसके साथ। यहाँ हमने धुली हुई मूंग ली है, यहाँ पे हमने साबुत मूंग ली है, जो हरी वाली है वो ली है, और यहाँ पे हमने हरहर की दाल ली है, पीली वाली, लाल वाली दाल ली है मलका की, और मसूर की दाल ली है और चावल लिए हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप एक कप चावल ले रहे हैं तो आपको आधा आधा कप जो है दालें लेनी है। तो आप चावल जो है हमें सबसे ज़्यादा लेने हैं। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके घर में हो, वो वही चावल ले सकते हैं। दालें भी आप जो इस्तेमाल करते हैं घर में वही सारी दालें ले सकते हैं। तो दालें इसमें कोई भी ऐसी नहीं है जो आपके बच्चे को नुकसान करेंगी, सब फ़ायदेमंद हैं दालें हैं हमारी। और इसमें खाली उड़द की दाल नहीं लेनी है आपको। तो फ्रेंड्स, मैं फिर से बताती हूँ, अगर आप एक कप चावल ले रहे हैं तो आपको आधा आधा कप जो है दाल लेनी है। अगर आप एक मुट्ठी चावल ले रहे हैं तो आपको आधा आधा मुट्ठी दालें लेनी है। तो हमें ये चीज़ें इस तरीके से लेनी है, मतलब बराबर मात्रा में नहीं लेनी है, चावल सबसे ज़्यादा लेनी है। तो यहाँ पे हम अब धो लेंगे इन सब चीज़ों को। तो हम इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, सारी दालों को और चावल को। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें इनको अच्छी तरह से धोना है, कम से कम चार से पाँच बार धोना है। इनका गंदा पानी एकदम निकलना चाहिए, जो माड़ होता है बिल्कुल निकल जाना चाहिए, क्योंकि हम बच्चे के लिए बना रहे हैं तो हमें ज़्यादा ध्यान रखना है इन सब चीज़ों में। तो यहाँ पे हमने इसको धो लिया है अच्छी तरह से, चार से पाँच बार हमने धोया था इसको। इसका गंदा पानी जितना भी था निकल गया है, थोड़ा बहुत जो गंदा पानी होगा अभी हम फुलाएंगे वो भी निकल जाएगा। तो यहाँ पे हमने जो है सर्दियों में बना रहे हैं हम, अभी इसी वक्त बना रहे हैं। तो अभी जो है हमें थोड़ा सा गर्म पानी में जो हमें इसको गुनगुना पानी है, हल्का सा गुनगुना है, आपको ज़्यादा गर्म लग रहा होगा धुआं निकल रहा है इसीलिए, लेकिन ये हल्का सा गुनगुना था। और हमें इसको अब दो घंटे के लिए रख देना है। इसको हमें फुलाना है, हमें सिर्फ दो घंटे के लिए रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। जैसे रात से सुबह तक नहीं रखना है या सुबह से रात तक नहीं रखना है, ऐसा नहीं है। सिर्फ दो घंटे के लिए रख सकते हैं आप इसको। बस बस दाल और चावल आराम से टूटने चाहिए हाथ से। तो देखिए फ्रेंड, दो घंटे हो चुके हैं और अब हम इसको जो है रख देंगे, जो सुखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं तोड़ रही हूँ आराम से नखून से, तो आराम से टूट रहा है ये, इस तरीके से फूल जाना चाहिए ये। और दाल भी देखिए, चने की दाल है ये, बिल्कुल फूल गई है अच्छे से। और ये भी मतलब जितनी थी उससे डबल हो गई है फूल के, फूल गई थी अच्छी खासी।
अब हम इसको साफ़ कपड़े में एकदम, कोई भी आपके घर में साफ़ कपड़ा हो, किचन का कपड़ा हो या कोई भी अच्छा सा साफ़ कपड़ा होना चाहिए बस, उस पर हम जो इसको सुखाएँगे। तो फ्रेंड्स इसका पानी जो है एकदम सूख जाना चाहिए, हमें धूप में नहीं सुखाना इसको। हमें पंखे की हवा में सुखाना है या फिर खुले में, खुली हवा हो वैसे ही उसमें सुखा लेना है। बस इसकी पानी पानी की जो बूंदें हैं एक भी नहीं रहनी चाहिए इसमें, बिल्कुल सुखा के ही इसको आपको तैयार करना है। यहाँ पे पानी नहीं रहना चाहिए बस, क्योंकि हमें जो है बिल्कुल सुखाना इसलिए है क्योंकि जितना आप सुखाएँगे, जितना आप इसमें मॉइस्चराइज बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, इसमें जितना नहीं रहेगा पानी इसमें उतना ही लंबे समय तक चलेगा। और अच्छे मतलब एक महीने से पंद्रह दिन तक बच्चे को आप अपने खिला सकते हैं इसको घर में बना के। तो यहाँ पे देखिए पानी मैं दिखाती हूँ आपको, बिल्कुल सूख गया था। तो ऐसा लग ही नहीं रहा कि हमने पानी में इसको भिगोया था। तो देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल सूख चुका है ये, मैं तोड़ रही हूँ तो टूट भी रहा है आराम से। इस तरीके से भी नहीं सूखे कि मतलब टूटे ना या बिल्कुल कड़क हो जाए, इस तरीके से नहीं है। मतलब मैंने बिल्कुल पानी सुखा दिया था इसका, दो घंटे इसको धूप में रखा मतलब छाया में रखा था इसको, पंखे की हवा में छोड़ दिया था ऐसे ही मैंने इसको, और इसका पानी एकदम सूख गया है। और अब मैं इसको जो है पीस मतलब इसको भूनूँगी। तो यहाँ पे मैंने ले ली है कढ़ाई। तो कढ़ाई हमें जो है बिल्कुल मीडियम स्लो गैस पे ही इसको भूनना है, हमें हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है। अगर हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये जल जाएगा, इसमें कड़वापन आ जाएगा और बच्चे को इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो इसीलिए हमें इसको बिल्कुल मीडियम गैस पे ही भूनना है दाल को। हमें इसमें कोई ऑयल वगैरह नहीं डालना, ऑयल में नहीं भूनना। आप सोचो कि इसमें देसी घी में भून सकते हैं या किसी और चीज़ में, ऐसा नहीं है। बिल्कुल सूखी कढ़ाई में ही भूनना है आपको इसको। और इसको भूनने में कम से कम लगेंगे हमको 10 से 12 मिनट। इसको हमें जितनी आराम से हम भूनेंगे उतना ही अच्छे से भुनेगा और पकेगा। तो फ्रेंड्स यहीं पे पकाने का काम है बस, बाकी आपको जब Cerelac बनाते हैं तो इतना ज़्यादा नहीं पकाना होता। इस टाइम आपको अच्छे से पका लिया तो आपको बाद में बिल्कुल नहीं पकाना होगा, बाद में सिर्फ आप खौलते हुए दूध में इसको मिला के दे सकते हैं। तो मैं आपको बनाने का तरीका ही बताऊंगी Cerelac, पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमें कम से कम चार से पाँच मिनट हो चुके थे भूनते हुए और ये अच्छे से भून तो गया है लेकिन अभी पूरी तरह से नहीं भुना है। ये ये जो चमचे में चम, चिपक रहा है तो इस तरीके से नहीं चिपकना चाहिए, बिल्कुल नहीं चिपकना चाहिए, हट जाना चाहिए एकदम से। जब हम उठाएं तो बिल्कुल चमचे में रहे ही ना, ऐसा हो जाए। तो अभी ये हल्का हल्का चिपक रहा है तो इसका मतलब अभी तैयार नहीं है भून के। तो अभी हमें इसको कम से कम पाँच मिनट और लगेंगे भूनने में। तो मैं पाँच मिनट बाद फिर से आपको दिखाती हूँ इसको भूनने के बाद कि कैसा कलर होना चाहिए। जला जला नहीं होना चाहिए, काले नहीं होने चाहिए चावल वगैरह। तो मैं आपको पाँच मिनट बाद देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट बाद इसमें हल्का सा गहरा कलर आया है, ज़्यादा नहीं आया है क्योंकि हम बिल्कुल मीडियम स्लो गैस पे सेक रहे हैं इसको, पका रहे हैं, इसको भून रहे हैं अच्छी तरह से। और देखिए अब चमचे में बिल्कुल नहीं रुक रहा है। मैं इसकी आवाज़ भी सुनाती हूँ आपको।
तो इसकी आवाज़ तो आपने सुन ली होगी। फ्रेंड्स, इस तरीके से आवाज़ आनी चाहिए, इसमें एकदम खरखर की आवाज़ आनी चाहिए। जैसे कि नमकीन चने वगैरह में या सूखी दाल वगैरह में आवाज़ें आती हैं, उससे भी अच्छी आवाज़ आनी चाहिए इसमें एकदम। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमको इसको भूनना है। तो ये बिल्कुल रेडी है हमारा Cerelac पीसने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमें इसको कम से कम बारह मिनट लगे थे भूनने में। कम से कम बारह मिनट लगे थे। तो दस से बारह मिनट लगते हैं इसको भूनने में। इसको भूनने में ही आपको सारा ध्यान देना है और अच्छे से भूनना है अपने बच्चे के लिए, क्योंकि इसमें थोड़ी सी भी गलती नहीं होनी चाहिए Cerelac बनाने में। तो बारह से दस से बारह मिनट आपको भूनना है ये। तो ये ठंडा होने के बाद हमको पीसना है। अभी हमने गैस को बंद कर दिया है और हमें इसको बिल्कुल ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही पीसेंगे, क्योंकि आप गरम-गरम अगर पीसोगे तो इसमें मॉइस्चराइज़र आ जाएगा और ये जल्दी ख़राब होने का डर रहेगा, इसलिए हमको बिल्कुल ठंडा कर लेना है, उसके बाद ही इसको पीसना है। तो यहाँ बिल्कुल ठंडा हो गया था ये, हमने इसको मिक्सी जार में डाल लिया है। हमने इसको चटनी वाले जार में डाला था क्योंकि हमें इसको बिल्कुल बारीक पीसना है। और एक बात और फ्रेंड्स, ये भुनने के बाद जो है जितना होता है उसका आधा हो जाता है, दाल छोटी हो जाती है बहुत, भुनने के बाद सूख जाती है एकदम, और जैसे नमकीन होती है ना इस टाइप की हो जाती है बिल्कुल, जैसे आपने मूंग की नमकीन खाई होगी, मूंग की दाल वाली, वैसी हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल बारीक हमने पीस लिया है इसको और हम इसको छान लेंगे। आप चाहें तो बारीक वाली छलनी में भी छान सकते हैं या बिल्कुल बारीक पीस सकते हैं। अभी मैंने दरदरा सा पीसा है, मैं बारीक बारीक निकाल लूँगी। मैंने दो बार पीसा था इसको, पहले पीसा इस तरीके से, फिर दोबारा पीसा, क्योंकि मेरी बेटी जो है दस मंथ की हो चुकी है और वो बिल्कुल बारीक वाला खाती है, मोटा मोटा नहीं खाती, वो मोटा खिलाओ तो नहीं खा पाती, तो खा तो लेती है लेकिन उसको आज पसंद नहीं है, क्योंकि शुरू से मैंने जो है उसको बिल्कुल बारीक ही खिलाया है। आप सूजी की तरह भी पीस सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं बिल्कुल बारीक पीसूँगी। अभी थोड़ा मोटा मोटा जो रह गया है इसको भी मैं बारीक कर लूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हल्का सा मुझे मोटा लग रहा था तो मैंने दोबारा पीस लिया था। आप चाहें तो इतना मोटा रख सकते हैं, जैसे सूजी होती है उतना है ये अभी, जैसे बारीक वाली जो सूजी देखी आपने वैसा होता है, तो बिल्कुल वैसा है ये अभी। ये बाहर से Cerelac आता है ये वैसा है अभी, उतना मोटा है, लेकिन इससे भी मुझे बारीक मुझे पीसना होता है इसको, क्योंकि मेरी बेटी जो बिल्कुल बारीक ही खाती है। तो यहाँ पे हमारा ये वैसे रेडी है बिल्कुल। मैं आपको दोबारा से पीस के फिर से दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको फिर से। तो ये पीस के ऐसा हो गया है। तो अभी मैं आपको दूसरे बर्तन में जो है जिसमें मैं भर के रखने वाली हूँ उसी में डाल के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने और बारीक कर लिया था एकदम। और इसको जो है आप एक चम्मच से डेढ़ चम्मच तक अपने बच्चे को रोज़ डेली दे सकते हैं, दिन में दो बार भी दे सकते हैं। लेकिन इसको पकाने का तरीका आपको और देखना होगा, इसको किस तरीके से पकाना है वो मैं आपको अगली video में दिखाऊंगी। और ये मैंने छान के इसी बर्तन में मैं अच्छे से मतलब आप किसी भी कांच के बर्तन में या किसी में भर के इसको रख सकते हैं। ये कम से कम पंद्रह से एक महीने से पंद्रह दिन तक आराम से चलेगा।
और ख़राब नहीं होगा ये, और ठंडा ही आपको रखना है, गर्म नहीं रखना। क्योंकि मिक्सी में पीसने के बाद भी ये थोड़ा सा इसमें गर्माहट आ जाती है तो उसको भी थोड़ी देर बाहर रख के आप इसको फिर किसी भी बर्तन में ढक के अच्छे से बंद करके मतलब ढक्कन वाले डब्बे में किसी में भी बंद करके रख सकते हैं। पंद्रह दिन से एक महीने तक आप इसको अपने बच्चे को बना के खिला सकते हैं। वो आपके ऊपर है, आप कितने दिन के लिए बनाएँ, पंद्रह दिन के लिए, एक महीने के लिए, या आपके ऊपर है। मैं पंद्रह दिन के लिए जो है बना के रख लेती हूँ और अपने बेबी को कम से कम दिन में दो बार देती हूँ इसको। इसको पकाने का तरीका भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि इसको किस तरीके से पका के हमें देना चाहिए। तो मैं आपको मिलती हूँ अगली video में ऐसी अच्छी सी एक और video के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।